नमस्ते बच्चों, मैं हूँ उर्मिला और एक बार फिर स्वागत है Fun N Learn में। बच्चों, आज का जो वीडियो मैं आपके लिए लेकर आई हूँ वह एक कविता है और इस कविता का शीर्षक है स्वाभाविक दान और इस कविता को लिखा है बाल स्वरूप राही जी ने। तो चलिए देखते हैं क्या है इस कविता में। उसके पहले हम कविता पढ़ने से पहले हम इसका एक ब्रीफ में इंट्रोडक्शन ले लेते हैं कि देखिए, जैसे प्रकृति में परोपकार की भावना होती है, वह हम सभी को बिना किसी स्वार्थ के बहुत कुछ देती है। इसी स्वभाव को हम मनुष्यों द्वारा अपनाकर स्वयं में स्वाभाविक दान की प्रवृत्ति को बढ़ावा देना चाहिए। इसका अर्थ है कि प्रकृति का नेचर जो है, स्वभाव हमेशा कुछ ना कुछ देते रहना उसका स्वभाव ही है, वो हमसे बिना कुछ लिए ही कुछ ना कुछ देती ही रहती है। और इसी नेचर को हमें भी अब फॉलो करना चाहिए और अपने लाइफ में स्वाभाविक दान का जो है ना प्रवृत्ति को, उसकी आदत को बढ़ावा देना चाहिए। तो अब चलिए देखते हैं हम कविता क्या है। तो पहले हम पूरी कविता पढ़ते हैं, इसके बाद हम इसके अर्थ समझेंगे। तो जैसे पहली पंक्तियों का अर्थ, पहली पंक्तियाँ से स्टार्ट करते हैं हम। देखिए, पेड़ किसी से नहीं पूछता कहो कहाँ से आए, वह तो बस कर देता छाया चाहे जो सुस्ताए। फिर दूसरा देखिए, खिलते समय न फूल सोचता कौन उसे पाएगा, उसकी खुशबू अपनी सांसों में भर इतराएगा। फिर तीसरा है, बादल से जब सहा न जाता अपने जल का संचय, बस वह बस वह बरस बरस भर देता नदियाँ नहर जलाशय। फिर चौथा है, जो स्वभाव से ही दाता है उन्हें न कोई भ्रम है, भेदभाव करते हैं वे ही जिनकी पूजा कम है। कितनी सुंदर पंक्तियां लिखी है बाल स्वरूप राही जी ने। तो चलिए अब इसका भावार्थ समझते हैं इन कविता की पंक्तियों के अर्थ। तो पहले वाले स्टैंजा को देखते हैं हम कि जैसे पेड़ किसी से नहीं पूछता कहो कहाँ से आए, वह तो बस कर देता छाया चाहे जो सुस्ताए। मतलब पेड़ कभी भी राहगीरों से या पेड़ के अंडर the tree उसके नीचे आने वाले लोगों से कभी भी यह नहीं पूछता कि तुम कौन हो और कहाँ से आए हो। उसका जो स्वभाव है लोगों को छाया देना और ठंडी ठंडी हवा देना, तो वो स्वाभाविक रूप से वह सबको समान रूप से प्रदान करता है। इसी तरह दूसरा देखिए, खिलते समय न फूल सोचता कौन उसे पाएगा, उसकी खुशबू अपनी सांसों में भर इतराएगा। मतलब जब फूल खिलता है, जब पौधे में एक फूल लगता है, किसी भी फूल के पौधे में कली लगती, फिर कली के बाद वो जो फूल बन के खिल जाता है, ब्लॉसम होता है, तो वो कभी भी ये नहीं सोचता है कि उस फूल को कौन तोड़ेगा, प्लक करेगा और उसको लेकर स्मेल करेगा और उसकी खुशबू पा करके प्राउड फील करेगा। वो कभी नहीं सोचता। उसका सिर्फ नेचर है कि जो भी जिसके भी पास वो रहेगा उसको अच्छी खुशबू, फ्रेग्रेंस देगा, वो स्वाभाविक रूप से खुशबू का दान करता है। तो ये फूल का स्वभाव है। इसी तरह तीसरा देखिए, बादल से जब सहा न जाता अपने जल का संचय, बस वह बरस बरस भर देता नदियां नहर जलाशय। बादल मीन्स क्लाउड जो होते हैं, जब वो बहुत हैवी हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा जल मीन्स वाटर स्टोर या कलेक्ट कर लेते हैं, तो वो फिर रेन करते हैं, बरस जाते हैं धरती पर। और फिर जितने भी जल स्रोत हैं, जो सोर्स ऑफ वाटर्स हैं, जैसे रिवर, नदियाँ, नहर, जलाशय, मतलब रिवर, लेक्स, पॉन्ड, ये सबको फिल कर देता है, उनको भर देता है। इस तरह बादल सबको समान रूप से बरस के जल प्रदान करता है। तो बादल जल का स्वाभाविक दान करता है। इसी तरह चौथा देखिए, जो स्वभाव से ही दाता है उन्हें न कोई भ्रम है, भेदभाव करते हैं वे ही जिनकी पूजा कम है। मतलब जिसका स्वभाव ही देने का है, दाता है, जो डोनर है और जो हमेशा सेल्फलेस है, बेनिफिशिएंट है, वो हमेशा परोपकार ही करते रहते हैं, उन्हें कभी भी कोई भ्रम नहीं होता है, वो किसी पे भी भेदभाव नहीं करते हैं, मतलब डिस्क्रिमिनेशन या डिफ्रेंशिएशन नहीं करते हैं किसी के भी बीच में, स्वाभाविक रूप से वो दान करते रहते हैं। भेदभाव तो वो लोग करते हैं जिनकी पूजा कम है, मीन्स इसका अर्थ यह है कि जिसकी छोट छोटी सोच है, जो नैरो माइंडेड टाइप के लोग हैं, वो ही लोगों में भेदभाव या डिस्क्रिमिनेशन करते हैं। तो ये थे इन चारों पंक्तियों की कविता का अर्थ। अगर इसे आपको एक माइंड मैप के रूप में समझना हो तो आप इस तरह से पहली पंक्ति को समझ सकते हैं कि पेड़ बिना सोचे समझे सभी को छाया और ठंडी हवा देते हैं। फिर दूसरा है, फूल खिलकर बिना किसी भेदभाव के सभी को खुशबू देता है। फिर तीसरी पंक्तियों में क्या है, बादल सब पर समान रूप से जल बरसाता है और नदियां, नहरों, जलाशयों को भर देता है। फिर चौथे में क्या बताया है, जिन लोगों के स्वभाव में ही कुछ देने की प्रवृत्ति हो वे तो देते ही रहते हैं, भेदभाव तो वे लोग करते हैं जिनकी छोटी सोच होती है। तो ये थे बच्चों स्वाभाविक दान कविता और उसके अर्थ। हमें भी इस कविता से सीखना चाहिए, अपने जीवन में स्वभाव में स्वाभाविक दान की प्रवृत्ति को डेवलप करना चाहिए, उसकी प्रवृत्ति को अपनाना चाहिए। तो अब हम मिलेंगे आपको एक दूसरे नए वीडियो में, तब तक आप इस कविता को पढ़िए और इसका अर्थ समझिए, अपना ख्याल रखिए। अब हम इसके प्रश्न उत्तर लेकर के दूसरे वीडियो में हाजिर होंगे। Take care, bye bye.